नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम बात करेंगे कि जो इलेक्ट्रिक सर्किट है वो क्या होता है। अगर इसकी डेफिनेशन की बात करें तो वो क्या है, conducting path through which an electric current can flow, यानी कि वो पाथ है, ये वो रास्ता है जिसके थ्रू Electric current हमारा फ्लो करता है, उसको हम इलेक्ट्रिक सर्किट बोलते हैं। अब इलेक्ट्रिक सर्किट के अंदर हमारे डिफरेंट तरह के कंपोनेंट्स होते हैं, डिफरेंट तरह के कंपोनेंट्स हमारे हो सकते हैं। जैसे उसके अंदर क्या क्या आ सकता है, उसके अंदर आपकी बैटरी आ सकती है, उसके अंदर वोल्ट मीटर आ सकता है, उसके अंदर जो है एमीटर आ सकता है। तो वोल्ट मीटर, एमीटर, इस तरह की सारी चीज़ें हो सकती हैं। इसी तरह से जो रेजिस्टेंस हो गया, अगर हम इसके कंपोनेंट की फिगर बनाएं, डायग्राम बनाएं, तो वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड बनती है हमारी, अगर इसके थ्रू जो है हम एक पूरा सर्किट डायग्राम बनाएं। तो इसके लिए जो है इनको एक स्टैंडर्ड सिंबल्स के अंदर चेंज कर दिया गया है। तो इनको जो है स्टैंडर्ड सिंबल्स में इनको कन्वर्ट कर दिया गया है ताकि क्या हो, हम आसानी से एक सर्किट डायग्राम को बना सकें, आसानी से एक सर्किट डायग्राम जो है विद ईज़ हम बना सकें और उसको समझ सकें। तो कुछ सिंबल्स जो हैं इसके लिए जो हैं स्टैंडर्ड बनाए गए हैं। जैसे कि अगर हम इलेक्ट्रिक सेल का सिंबल देखें तो उसको हम इस तरह से डिनोट करते हैं, जो बड़े वाली ये वर्टिकल लाइन है इसको प्लस और इसको माइनस, तो इस तरह से हम सेल को डिनोट करते हैं। इसी तरह से अगर हम बात करें बैटरी की बात करें तो बैटरी को हम कॉम्बिनेशन ऑफ सेल से डिनोट कर देते हैं, जैसे कि प्लस माइनस, फिर प्लस माइनस, फिर प्लस माइनस, इस तरह से कॉम्बिनेशन के साथ हम इसको शो करते हैं। तो ये हमारी बैटरी का सिंबल हो गया। इसी तरह से जो कनेक्टिंग वायर है, अगर हम वायर का सिंबल देखें तो वायर का सिंबल क्या है, सिंपल एक इस तरह की एक लाइन होती है, तो ये वायर का हमारा सिंबल हो गया। तो इस तरह से डिफरेंट तरह के हमारे पास सिंबल होते हैं। रजिस्टर का अगर हम सिंबल देखें तो वो हमारे पास होता है रजिस्टर का सिंबल। इस तरह से आप अपनी बुक के अंदर काफ़ी सारे सिंबल जो हैं देख सकते हैं। इस तरह से रजिस्टर का सिंबल होता है। और अगर आप वेरिएबल रजिस्टर का सिंबल देखें जो वेरी करता है, तो वेरिएबल जो रजिस्टर का सिंबल होगा ये सिंबल रजिस्टर की तरह ही होगा, लेकिन इसके अंदर जो है एक इस तरह से एरो आ जाएगा, ये वेरिएबल रजिस्टर। और रियोस्टेट का जो सिंबल है वो क्या होगा, रियोस्टेट का सिंबल भी आपको इस तरह से रजिस्टर की तरह ही बनाना है, लेकिन जो है इसके ऊपर इस तरह का ये आ जाएगा, क्योंकि इसको आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, इस तरह का एरो आ जाएगा। ये हमारे कुछ सिंबल होते हैं। इसी तरह से अगर एमीटर का सिंबल देखें, एमीटर का सिंबल हमारे पास इस तरह से ए हम उसको डिनोट करते हैं प्लस माइनस। और इसी तरह से जो मिली एमीटर है, मिली एमीटर का सिंबल एम ए से हम डिनोट करेंगे और इस तरफ प्लस और इस तरफ माइनस। वोल्ट मीटर का सिंबल we से डिनोट करेंगे, इसके अंदर भी इसका प्लस और इसका माइनस। तो इस तरह से एक पूरा जो है आपका सर्किट डायग्राम बन सकता है इन सिंबल के थ्रू। हर एक चीज़ का सिंबल है। गैल्वेनोमीटर का सिंबल ये है। बल्ब का सिंबल अगर आपको बनाना है तो ये इस तरह का लगभग जो है बल्ब का सिंबल होता है।
तो ये सारे सिंबल हैं। तो चलिए एक जो है सर्किट डायग्राम हम इसके थ्रू बनाते हैं और उसको हम समझते हैं कि उसके अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट्स हैं, तो वो आप समझ जाएंगे जैसे जैसे हम बनाते चलेंगे। तो हमने ये क्या लगाया है, ये हमने लगा दी एक सेल लगा दी, जो बड़ी वाली आर्म है प्लस और ये माइनस। अब आगे चलते हैं, आगे इस आर्म में हम लगा देते हैं ए, यानी कि ए का मतलब क्या है, एमीटर हमने लगा दिया, प्लस माइनस इस तरफ। इसी तरह से आगे हम गए, आगे हमने लगा दिया, ये क्या है हमारा, ये रजिस्टर है, ये हमने लगा दिया। और इसके बिल्कुल पैरेलल वो लगता है हमारा वोल्ट मीटर। ये ध्यान रखना है कि वोल्ट मीटर हमेशा पैरेलल आपको लगाना है, क्योंकि इसका रेजिस्टेंस जो है काफ़ी हाई होता है, तो इसलिए इसको पैरेलल ही लगाया जाता है। उसके बाद जो है यहाँ पर हम लगा देते हैं, ये क्या है हमारा रियोस्टेट है। देखिए ये रियोस्टेट का सिंबल है, तो ये हो गया हमारा रियोस्टेट। इसके बाद आप इसके बीच में की भी लगा सकते हैं। तो ये पूरा एक जो है एक सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है इलेक्ट्रिक डायग्राम की। ये क्या है, सेल, ये एमीटर, वोल्टमीटर, रजिस्टर, रियोस्टेट। और ये क्या है जो हमने ये ब्लैक लाइंस दिखाई हैं, ये हैं हमारी कनेक्टिंग वायर्स। तो इस तरह से आप सिंबल बना सकते हैं। तो इसके अंदर आपको चीज़ें क्या-क्या ध्यान रखनी है सर्किट डायग्राम को बनाते समय। सबसे पहला पॉइंट जो आपको ध्यान रखना है कि जो भी आप जो है कंपोनेंट दिखाएंगे उनका सिंबल एक तो सही हो, दूसरा जो हमारा वोल्ट मीटर लगता है, जो वोल्ट मीटर होता है, वोल्ट मीटर किसके काम आता है, वोल्ट मीटर हमारा पोटेंशियल डिफरेंस को मापने के काम आता है। जो पोटेंशियल डिफरेंस है इस सर्किट के अंदर, जो पोटेंशियल डिफरेंस आएगा इस सर्किट में उसको मापने काम आता है। और इसका रेजिस्टेंस जो है काफ़ी हाई होता है, जैसे कि हमने अभी बात की थी, तो रेजिस्टेंस जो है काफ़ी ज़्यादा हाई है इसका, तो इसको कहाँ पर जोड़ा जाता है, पैरेलली जोड़ा जाता है। ये आपको ध्यान रखना है, जैसे यहाँ पे हमने इसको पैरेलल जोड़ा है। उसके बाद बात कर लेते हैं एमीटर की। एमीटर क्या काम करता है, एमीटर हमारा करंट मापने का काम करता है, तो ये हमारा करंट मापता है। और इसका जो रेजिस्टेंस है ये काफ़ी लो होता है, तो रेजिस्टेंस जो है इसका लो होगा। और ये जो है हमारा सीरीज़ के अंदर जो है कनेक्ट किया जाता है, जैसे कि यहाँ पे सीरीज़ में ये कनेक्ट किया गया है। सीरीज़ में किसी भी ब्रांच पर आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि करंट जो है वो तो एक बराबर ही रहता है, कहीं भी आप इसको कनेक्ट कर लें। तो ये हमारा होता है एमीटर। उसके बाद जो है हमारा जो रजिस्टर इससे और जो रियोस्टेट इससे अलग-अलग तरह के आप सर्किट जो है बना सकते हैं। तो इस तरह से आप ये जो दो पॉइंट हैं ये तो आपको ज़रूर ध्यान रखने हैं। तो ये था हमारा इलेक्ट्रिक सर्किट कि इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होता है, इसके डिफरेंट तरह के जो सिंबल्स हैं वो क्या होते हैं, तो ये हमने इसके अंदर जाना। तो thank you video देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।